प्रधानमंत्री मोदी, इनके नक्षत्र, इनकी कुंडली में क्या देख रहे हैं आप?
प्रधानमंत्री जी देखिएगा, प्रधानमंत्री जी जो है narendramodi जी हैं, इनका नाम जो है मंगल गुरु है इनका राशि का हनुमान जी, और इनका राशि वृश्चिक है, और वृश्चिक राशि का गुरु लग्नेश में बैठा हुआ होता है, जिसके आकार होता है वो बिच्छू है। सेवा करते हैं और इनके पीले नेत्र हैं। पीले नेत्र वाला सिर्फ मंगल का और शंकर भगवान का भक्त होता है। पूर्व जन्मों में भी ये शिव जी के भक्त थे। इनको सफ़ेद कपड़े पहनने चाहिए और प्रचारक रूप बहुत अच्छा है इनका, और ये संत और भक्त हैं। मगर अप्रैल <clears throat> और मई में इनको थोड़ा सा पंद्रह तारीख से बाद में खतरा है भयंकर। हाँ, अप्रैल मई के उसमें। हाँ, शत्रु कोई इनके लिए गलत मतलब वो बना सकता है, जिससे ये अपने आसपास की जो फौज है उसको भी मतलब जरा चौकस सतर्क रखे तो अच्छा रहेगा इनके लिए।
मतलब आप चीज- दोस्तों नमस्कार। बड़े-बड़े अधिकारी जिनके पास आते हैं अपने भविष्य के बारे में जानना चाहते हैं या आने वाले समय कैसा होगा उसके बारे में जानना चाहते हैं। इस समय हम मौ-, मौजूद हैं हसनपुर लुहारी में, जहाँ पे एक बहुत ही सरल व्यक्तित्व हमारे साथ बैठे हुए हैं श्री मांगेराम जी, जिनसे, जिनके पास काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं अपने बारे में जानने के लिए। आज हम जानेंगे वर्तमान प्रधानमंत्री जी के बारे में, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी के बारे में, और साथ में कि जिस तरह कोरोना महामारी पूरे भारत में फैली पिछले दो साल से, आगामी वर्ष या यह वर्ष कैसा होगा दो हज़ार बाईस का, यह जानेंगे श्री मांगेराम जी से और चीज़ों पे बात करेंगे। बेहद ही सरल व्यक्तित्व मांगेराम जी, बहुत नमस्कार जी।
हाँ जी।
मैं आपसे जानना चाहूँगा, पहले तो मैं प्रधानमंत्री जी के बारे में जानना चाहूँगा। बहुत भविष्यवाणियाँ हुई, आज से नहीं सालों पहले बताया गया कि एक, एक व्यक्ति आएगा जो प्रधानमंत्री बनेगा, इतने दिन आसीन रहेगा, तमाम चीज़ें बताई गई। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, प्रधानमंत्री मोदी हैं, जिस तरह अभी, आ, तमाम भारत में परिस्थितियाँ बन रही, कहीं कोरोना फैल रहा है, कहीं कुछ हो रहा, प्रधानमंत्री लगे हैं, इनके नक्षत्र, इनकी कुंडली में क्या देख रहे हैं आप?
प्रधानमंत्री जी देखिएगा, प्रधानमंत्री जी जो है narendramodi जी हैं, इनका नाम जो है मंगल गुरु है इनका राशि का हनुमान जी, और इनका राशि वृश्चिक है, और वृश्चिक राशि का गुरु लग्नेश में बैठा हुआ होता है, जिसके आकार होता है वो बिच्छू है, और इनका मंगल और बृहस्पति लगन में पड़ा है, जन्म लगन में, और चंद्रमा सातवें स्थान में दृष्टि पे है, जबकि ये चमत्कारी बहुत अच्छे योग बनेंगे और ये काफ़ी टाइम तक अगली योजना में भी रहेंगे और इनको यश प्राप्ति बहुत अच्छी होगी। ये वैसे बचपन में बहुत परेशान और बहुत दुखी रहे और अपने परिवार से अलग रहे। इस राशि वाला मंगल वाला जो इंसान है, अपने राशि, अपनी बिरादरी और अपने रिश्तेदारों से और अपने मिसिस से और अपने कुटुंब से किसी से इनकी पड़ती नहीं। ये पब्लिक सेवा करते हैं और इनके पीले नेत्र हैं। पीले नेत्र वाला सिर्फ मंगल का और शंकर भगवान का भक्त होता है। पूर्व जनों में भी ये शिव जी के भक्त थे और बहुत अच्छा मतलब परमात्मा का यो।
अभी अभी देखा जाए, आपने कहा शंकर भगवान के भगत थे, केदारनाथ दर्शन करने जाते हैं, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बनवा दिया। लोगों ने कहा कि आपने भगवान का वो करा दिया, रास्ता साफ करा दिया, लोगों को आने जाने में दिक्कतें नहीं होगी। इन्होंने कहा सब भोले बाबा की कृपा है। तो कहीं ना कहीं इससे कनेक्ट करते हैं कि बाबा के भक्त हैं।
ये बिल्कुल ये अवश्य ही बाबा के भक्त हैं। ये तो एक परमात्मा का रूप लिए है और इस समय इनका युक्ति जो बन रहा है, इसलिए चंद वो शुक्ला नक्षत्र और बृहस्पति, चंद्रमा नक्षत्र और सूर्य नक्षत्र, तीन किस्म का नक्षत्र योग इनके लगन में आ रहा है, जो कि वो परमात्मा से मिलन करता है। विष्णु भगवान का एक बहुत बड़ा आशीर्वाद है शिव जी वालों का कृपा से। और इनको हमेशा मूंगा पहनने से लाभ मिलेगा। मंगल लकड़ी होता है मूंगा चांदी में, सोना इनको सूट नहीं करना। इनको सफ़ेद कपड़े पहनने चाहिए और प्रचारक रूप बहुत अच्छा है इनका। और ये संत और भक्त हैं। मगर अप्रैल <clears throat> और मई में इनको थोड़ा सा पंद्रह तारीख से बाद में खतरा है भयंकर। हाँ, अप्रैल मई के उसमें। हाँ, शत्रु कोई इनके लिए गलत मतलब वो बना सकता है, जिससे ये अपने आसपास की जो फौज है उसको भी मतलब जरा चौकस सतर्क रखे तो अच्छा रहेगा इनके लिए।
मतलब आप चिंतित हैं कि 15 अप्रैल या मई के मध्य इनके ऊपर सत, इनके साजिश कर सकता है इनके खिलाफ, तो इनको सतर्क रहना चाहिए।
हाँ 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 हाँ
अपने आसपास जो फौज है उस, उसके बारे में भी इनको गहन अध्ययन करवाना चाहिए, जांच पड़ताल।
हाँ हाँ ज्ञान वो करना चाहिए इसमें जरा। हाँ, इनको जरा अपने मित्रों से भी मतलब सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि मित्र जो राहु है इनके मित्रों के सामने चल रहा है, वो छल कपटी होता है, तो वो छल कपट मतलब कर सकता है इनके लिए। तो ये अगर बच कर रहेंगे तो अच्छा रहेगा।
दोस्तों मैं ये बात ये कह रहा हूँ, देखिए बहुत ही योग्य व्यक्ति हैं और बहुत सरलता से अपनी बात रख रहे हैं। इन्होंने बताया प्रधानमंत्री मोदी जी को अप्रैल और मई के मध्य इनको शत्रु जो है साजिश कर सकता है। इसमें देखिए ये चिंतित है इसलिए ये बता रहे हैं। इसमें प्रधानमंत्री जी भी इससे अवगत होंगे या वीडियो के माध्यम से मैं आपसे बताना चाह रहा हूँ कि ये ये सारी चीज़ें लोगों को जाननी भी चाहिए। बाकी देश के हिस्से में आपसे जानना चाहूँगा, प्रधानमंत्री जिस तरह सात साल हो गए, आने वाले कितने साल तक ये प्रधानमंत्री रहेंगे और साथ में देश के दृष्टि से क्या-क्या ये बेहतर और करेंगे? अभी
ये देश के लिए जो किसी ने नहीं किया आज तक, नई नई चीज़ें वो करेंगे। तो क्यों उन्होंने ऐसा ऐसा जितनी सड़कें बनवा दी और दुनिया में यश प्राप्त कर लिया और सब कुछ कर दिया इन्होंने, और ये मंदिर विष्णु भगवान का बना दिया और भाई हनुमान जी का बना दिया, धार्मिक उसमें भी इनकी रुचि बहुत रहेगी और सब कुछ रहेगी। मगर ये सब कुछ जो है पब्लिक से ही मतलब लेंगे, ज़रा थोड़ा महंगाई तो बढ़ेगी, महंगाई से थोड़ा अपयश होगा इनका, तो थोड़ा सा इस बारे में अगर ये सो, सोच लें, करने वाला तो इन ग्रह योग ही है।
लो, लोग लोग कह रहे हैं कि भारत को विश्व गुरु बना रहे हैं और साथ में सेना मजबूत कर रहे हैं।
खता कुछ नहीं
आज भारत अन्य देशों से मुकाबला करने की आंख से आंख मिला लेता है। पहले ये स्थिति नहीं थी, लोग कहते हैं, मीडिया में काफ़ी चीज़ें चर्चाएं होती हैं। व्यक्तित्व कैसा है? लोग बोलते हैं अठारह घंटे काम करते हैं, आप मानते हैं वो करते होंगे अठारह घंटे काम?
अट्ठारह घंटे के बजाय भी उन्नीस घंटे काम करते हैं। ये रात को भी मामूली से एक आध घंटा सोते हैं और उसमें भी चेतन रहते हैं, चेतने रहते हैं, हर समय बिजी रहते हैं, क्योंकि इनका मूल अंक नौ है, इनका अंक शुभ लगाना नौ, और शुक्रवार इनका और मंगल इनके गुरु हैं, नौ अठारह सत्ताईस इसके अंक हैं, दिन मंगल शुक्रवार इनका अच्छा है। अगर इस उसमें ये सोच करके कुछ अपना अच्छा काम करे तो और अच्छा ही होगी। और ये इनको पाकिस्तान से कन्या राशि है, पाकिस्तान से भी इनको थोड़ा खतरा हो सकता है, क्योंकि चंद्रमा केतु को देख रहा है। उधर इनको अमेरिका की मेष राशि है, मेष से भी मंगल की दृष्टि पड़ रही है, मंगल की आठवीं दृष्टि पड़ने पे अमेरिका से भी इनको दहशत हो सकती है।
जैसे अभी विवाद जब से प्रधानमंत्री जी हुए, चाइना से ज़्यादा विवाद है, पाकिस्तान से ज़्यादा चाइना से विवाद है। और डोकलाम मुद्दा हुआ, उधर लद्दाख में हुआ, ये डटे रहे, ये लगे रहे, सेना वापस नहीं बुलाई, मतलब सेना लगी रही, पूरी सपोर्ट मिला उनको। तो कैसे देखते हैं चाइना से रिश्ते कैसे रहेंगे?
चाइना से रिश्ते अब जो हैं नए साल में अप्रैल मई के अंदर जो है कुछ थोड़ा सा भयंकर वो बनेगा एक डेढ़ महीने तक, उसके बाद ये बिल्कुल सही चलेंगे, फिर अपनी उसको स्थिति को सही कर लेंगे, क्योंकि ग्रहों की दृष्टि जो है शुक्र स्थान में पंचम में बृहस्पति और मंगल चंद्र स्थान और शुक्र राहु तीन ग्रह एक स्थान में आ रहे हैं, उसमें ये उसके बाद फिर अपने हिंदुस्तान को मदद भी देगा वो चाइना। मगर अभी
बाकी लोग कहते हैं कि सत्तर साल से ज़्यादा उम्र हो रही है इनकी, चेहरे पे एक ओज है, और बहुत लोग कहते हैं ये बस भगवा वस्त्र में नहीं है, ये संत हैं, तो इससे सहमत हैं आप?
हाँ संत है ये, अचानक मतलब मृत्यु का योग बनेगा इनकी अचानक। और दूसरी ये अस्सी बयासी साल तक की इनकी एज है, इससे अलग इनको कोई छेड़ भी नहीं सकता। इस बाद में दो खतरा आएंगे, उसमें से भी ये बच जाएंगे। तो इसलिए पानी से भी इनको खतरा है, सूर्य चंद्र स्थान से भी लगने इसमें पंचम में खतरा है। इनको अगर थोड़ा सा दान पुण्य इधर उधर कर दें तो बहुत ही अच्छा रहेगा।
चाहूँगा कि जिस तरह अभी ये दुर्घटना हुई बिपिन रावत जनरल सीडीएस साहब का, और उनके साथ कुछ अन्य चौदह लोग जो है शहीद हो गए, पत्नी सहित वो शहीद हो गए, बहुत अच्छे व्यक्ति थे, सेना के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे थे। तो ऐसे में उनकी कुंडली आपने देखी थी?
हाँ, उनका विचारों का जो थे अध्यक्ष जी, उनका सर्प योग बन रहा था। सर्प योग जो था जन्म केंद्र को दृष्टि में पड़ रहा था। सर्प योग जो है और चंद्रमा की वो क्योंकि उड़ान में ही जाकर के सर्प योग जो है उड़ान में ही जाकर के उसका मृत्यु प्राप्त करता है। और अग्निवेश बन रहा था, वो धन शत्रु धन था, क्योंकि मंगल की सूत्र बन रही थी उसमें, और शनि उसकी दृष्टि,
हेलीकॉप्टर विदेश से आया था, रूस से आया था, शत्रुधन यही है आप,
हाँ उससे उधर से आता, हाँ ये शत्रु धन है। तो इसको जो है ये तो होना ही था, इसको कोई नहीं रोक सकता। हाँ ये होना,
जबकि इतनी सुरक्षा बताते हैं कि हेलीकॉप्टर इतना सुरक्षा वाला था और पैरा कमांडो भी थे उनके साथ, जबकि उनको बचा नहीं जाता।
हाँ।
बाकी अब हम बात करेंगे यूपी चुनाव पे, यूपी चुनाव हो रहा है, इधर मुख्यमंत्री योगी हैं, सत्रह में मुख्यमंत्री बने, उसके बाद अब जाके जो है चुनाव होने जा रहा है। एक तरफ अखिलेश हैं, जयंत हैं, मायावती हैं, इधर योगी अकेले हैं, मोदी उनके ऊपर हाथ रख के फोटो भी आपने देखी होगी। तो ऐसे में कैसे देखते हैं योगी जी का व्यक्तित्व तो कैसा है, पहले मैं आपसे ये जानूंगा। दूसरा कि उन, उनके जो नीयत कैसी है, नीयत कैसी, काम करने की नीयत ठीक है, और उनकी कुंडली के हिसाब से आप क्या बताएंगे, कितने मुख्यमंत्री का योग बन रहा है, नहीं बन रहा, या आगे क्या है उनके?
योगी जी का तो मुख्यमंत्री बनेंगे, और मगर इनको जो है योगी जी का भी मंगल गुरु है, तो मंगल गुरु बकरी है, तो बकरी होने के कारण इनको थोड़ा सा अपयश मिलेगा। अपयश के बाद ये फिर उभरेंगे, तो उसके बाद तो जीत तो इनकी होनी है, मगर इनको अपयश प्राप्त होगा, इसके ऊपर शुक्ला नक्षत्र आ जाएगा, फिर इनको जीत होगी। कुछ इनके जो कैंडिडेट हैं वे देश के अंदर कुछ ऐसा इनको धोखा दे रहे हैं, कुछ काम सही नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए वही इनको थोड़ा सा डाउन ये करेंगे।
बाकी इनका लोग उम्मीद कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री आ जाए, कुछ साल बाद प्रधानमंत्री की रेस में जाएंगे। आपको लगता है प्रधानमंत्री का योग है इनके लिए?
इनको नहीं, ऐसा तो नहीं है, हम्म, ऐसा प्रधानमंत्री का योग नहीं है। प्रधानमंत्री का योग जब बनता है जब सूर्य के साथ में बकरी होता।
मोदी जी के है?
हाँ, मोदी जी के हैं। मोदी जी के तो सूर्य के साथ में बकरी है और बुध और रेखा और मंगलम रेखा छत्र छाया शुक्र स्थान पर पड़ी है।
प्रधानमंत्री मोदी के बाद आपके हिसाब से कुछ जैसे आपको पता चल रहा हो कि प्रधानमंत्री की रेस में या प्रधानमंत्री बनने का संजोग कैसे व्यक्ति का रहेगा?
प्रधानमंत्री बनने पे
मतलब कैसे व्यक्ति आ सकता है, राजनीति से आएगा या एक एक आ जाएगा या धार्मिक व्यक्ति आएगा?
प्रधानमंत्री का प्रधानमंत्री के मोदी के बाद में एक धार्मिक वो आएगा, और वो जो आप कह रहे हैं ना किसी की लहर, वो आएगी इनसे बाद में। इसके बाद में कोई ऊपर से इस किस्म की आत्मा आएगी बहुत अच्छी। और वैसे अभी तो जो है इस साल के अंदर ही जो चल रहा है भाई, मई जून के अंदर इसमें लड़ाई झगड़े और पिशाच का भी मतलब खतरा है, जगह जगह वो होगा।
अच्छा,
हाँ, तो इसमें कुछ लोग भड़का सकते हैं और केतु और मंगल जोश ला सकता है पब्लिक में, बिना किए काम हो सकते हैं इसमें, और प्रधानमंत्री जी को अपयश मिल सकता है।
अच्छा। बाकी मुख्यमंत्री के लिहाज से जो चुनाव हुआ, चुनाव में आप कह रहे हैं कुछ दिक्कतें आएंगी, मुख्यमंत्री योगी बनेंगे। कोरोना के लिहाज से दो साल से महामारी फैली है, मैं आपसे जानना चाहूँगा भारत की दृष्टि से, पूरे भारत पूरे विश्व में कोरोना फैला, भारत ने वैक्सीन भी बना ली, वैक्सीन लग भी रही लोगों को, मैं आपसे जानना चाहूँगा कैसा आने वाला समय रहेगा 2022?
इसमें जो है कोरोना के बाद में, कोरोना तो है ही, इसके बाद में कोई और भी मतलब महामारी आ जाएगी।
महामारी। मैं आ, मैं आपसे एक चीज़ और जानना चाहूँगा, जैसे आपसे कोई संपर्क करना चाहे, लोग बहुत परेशान हैं, बहुत जानना चाहते हैं, बहुत कुछ दिक्कतें जीवन में लोगों की चल रही है, तो उनके लिए मैं आपका नंबर उनको दे सकता हूँ लोगों को?
उपलब्ध करा सकता हूँ नंबर?
हाँ
ठीक है। बाकी हमारा भी चैनल है जेटी न्यूज़, इसको भी आशीर्वाद दे रहे हैं आप।
हाँ ठीक, बिल्कुल मेरा आशीर्वाद रहेगा। और आप बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, महान व्यक्ति हैं, और आप जो है बड़े भावी के इंसान हैं, और कुछ समय के बाद में आप भी बहुत अच्छे उठोगे, सूर्य की तरह चमकोगे, और हो सके भगवान आपको भी राजनेता बनाए, क्योंकि चंद्रमुखी लगन है।
अच्छा, बहुत बहुत आभार, बहुत प्रणाम आपका।
हम्म।
आपने बहुत बे, बेबाकी से राय रखी, लोगों को बताया, और मैं चाहूँगा कि आपकी बात प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री तक पहुँचे, लोग जाने कि आप चिंतित हैं उनके लिए, थोड़ा उसका उपाय किया जाए। उपाय भी तो होगा इसका।
मोदी Yogi का, हाँ मोदी साहब का ये है कि Yogi और मोदी जो है अपने को महामृत्यु जप, वो महामृत्यु जब पचास लाख वो करवा दे, ठीक है नहीं, और वे जो हैं चालीस दिन तक पीपल को संचालित करें मॉर्निंग में, मॉर्निंग में तारों को छामे चाहे अपने किसी भी आदमी को भेज दें, चाहे किसी को भेज दें।
महामृत्युंजय
इसके अंदर सात किस्म का अनाज, चंद्रमा स्थान सूर्य से पहले उदय होने से वहाँ सरसों का तेल और दाल, क्योंकि आगे जो है शनि महामारी लगन में चल रहा है, तो अगर पीपल को वर्षित करें या और भी करें तो उनके यहाँ महामारी का असर नहीं आना कतई भी। हाँ, तो मोदी जी के लिए भी खास चीज़ है। अगर किसी भी अपने चेले से अपना आप हाथ लगा करके तो पीपल के पास यंत्र करा दें और उसे पीपल महाराज को एक लिल्ली जनौ डेमची धारण कर दें।
हम चाहेंगे एक दर्शकों की आप, मैं आपको नंबर उपलब्ध करा दूंगा, आप बात कर सकते हैं। कोई भी समस्या चल रही है जीवन में जो आप चाहते हैं कि उसमें मार्गदर्शन मिले, तो मांगेराम श्री मांगेराम जी आपको बताएंगे। तो इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। मैं चाहूँगा वीडियो शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि ये बात प्रधानमंत्री जी और Yogi जी तक पहुँचे। बाकी शुभकामनाएं आपकी पूरी।
हाँ, पूरी शुभकामनाएं पूरी, क्योंकि टाइम इस साल के अंदर बहुत बड़े महाराजा और मूल अंक दस और ग्यारह का अंक बन रहा है, वो इनके लिए बहुत ही काफ़ी शुभ है। शत्रु भी बढ़ेंगे मगर डाउन भी होते रहेंगे साथ साथ, तो इनको सूर्य की तरह रक्षा और हनुमान जी इनकी रक्षा करेंगे।
दोस्तों, ऐसे श्री मांगेराम जी इस समय हम जो है शामली थाना भवन विधानसभा में है। कवर के दौरान इनसे बातचीत हुई, विचार मिले और काफ़ी अच्छा व्यक्तित्व लगे, तो हमें लगा आपको रूबरू कराना चाहिए। बड़े बड़े I S P C S, बड़े बड़े अधिकारी इनको पूरा दिल्ली घुमाते हैं, जगह जगह ले जाते हैं, इनका आशीर्वाद लेते हैं। आप भी इनका इनसे मार्गदर्शन लीजिए। अगर कहीं भी परेशान है, कुछ समस्याएं चल रही हैं तो बात कीजिए। मोबाइल नंबर कमेंट बॉक्स में उपलब्ध करा दूंगा। बहुत बहुत आभार।